Delhi Uptodate.
Madam, ये तो बात हो गई कि अभी किस तरीके से हमने सब कुछ चीज़ देखी, लेकिन अब कोविड किसी ना किसी मतलब आने वाले कुछ समय में हम कोविड पे विजय पा ही लेंगे अगले और 2, 4, 6 महीनों के अंदर। लेकिन जो बदलाव है वो बदलाव तो अब आने वाले टाइम में दिखेगा ही दिखेगा। कई देशों की विदेश नीतियों में इसका बदलाव दिखेगा। भारत की विदेश नीति में किस तरीके का बदलाव कोविड के कारण देखने को मिलेगा?
देखिए, बदलाव तो ऑलरेडी शुरू हो चुका है, क्योंकि कोविड में जिस तरीके से चाइना ने बिहेव किया, इतनी एग्रेसिव एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसीज़ उसकी जो हम देखने में मिलती हैं कि जबकि पूरा विश्व जो है वो कोविड से जूझ रहा है, सभी देश इतने पेंडेमिक में पड़े हुए हैं, अमेरिका और यूरोप में इतना हाई रेट, डेथ रेट इतना हाई जा रहा था, उस समय चाइना बिज़ी है टेरिटोरियल और मैरीटाइम स्पेसेस में एक्सपैंड करने के लिए। तो इससे क्लियर कट है कि एक तरीके की वॉरफेयर शुरू हो गई है यूएस एंड चाइना के बीच में जो कंपटीशन है, तो एक नए तरीके का शीत युद्ध उभर कर सामने आ रहा है। क्योंकि चाइना जो है वो उसको लग रहा है कि इस टाइम अगर वो कुछ ऐसे एरियाज़ को कंट्रोल करता है जैसे हांगकांग है या ताइवान है या और दूसरे आइलैंड्स हैं या साउथ चाइना सी है, तो अमेरिका खुलकर शायद लड़ने के लिए सामने नहीं आएगा। पर हमें ये लगता है कि एक नए तरीके का शीत युद्ध है और एक जो यूएसए है वो चाइना की एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसीज़ को रोकने के लिए वो पूरी की पूरी अपने सभी साथियों के साथ, सभी देशों के साथ मिलके इसको रोकने की कोशिश करेगा। और इसमें इंडिया की भूमिका बहुत अहम रहेगी, क्योंकि जो इंडिया है वो लोकेट करता है इंडियन ओशन में, और ये इंडियन ओशन जो है ईस्ट एशिया और वेस्ट एशिया दोनों को कनेक्ट करता है। और चाइना की ये पॉलिसी है कि वो सारे के सारे जो इंडियन ओशन है और ये पैसिफिक ओशन है और वेस्ट एशिया, इन सब को वाटरवेज को कंट्रोल कर ले और उसके बाद अपनी BRI जो बेल्ट रोड इनिशिएटिव है इनके थ्रू भी इन सब कंट्रीज़ को वो कंट्रोल करना चाहता है। तो ये जो आने वाले टाइम में एक नए तरीके का शीत युद्ध नज़र आएगा। पर उसमें इंडिया को क्या रोल करना है? पहले इंडिया जो था वो नॉन अलाइनमेंट पॉलिसी अपना रहा था, पर अब क्योंकि चाइना उभर कर सामने आ गया है एक दुश्मन के रूप में, जब अभी लद्दाख में जो कुछ हुआ, साफ नज़र आता है कि चाइना इंडिया को पूरे चारों तरफ से एनसर्कल करना चाहता है। आज तक तो पाकिस्तान को वो इंडिया के खिलाफ एंगेज कर रहा था कॉन्फ्लिक्ट में, कि कॉन्स्टेंटली कॉन्फ्लिक्ट करे इंडिया के साथ पाकिस्तान, ताकि चाइना जो है वो अपना पूरा एक्सपैंड करता रहे और पावरफुल बनता रहे। अभी वो इंडिया के सारे जो हमारी नेबरिंग कंट्रीज़ हैं उनमें भी एक्सपैंड कर रहा है और वहाँ पे मिलिट्री बेसिस बनाने की कोशिश कर रहा है। तो इंडिया जो है उसको भी मल्टी अलायंसेस की पॉलिसी बनानी पड़ेगी, चाहे वो वेस्ट एशिया उनके साथ इकोनॉमिक कॉपरेशन करना पड़ेगा, सेंट्रल एशिया के साथ भी रिलेशंस करने पड़ेंगे, ईस्ट एशिया की तरफ भी उसको Economic and cooperative security relations बनाने पड़ेंगे और यूएस, जापान, ऑस्ट्रेलिया, इन सब देशों के साथ भी रिलेशंस बनाने पड़ेंगे, क्योंकि इंडिया को ऑयल की भी ज़रूरत है वेस्ट एशिया से। इंडिया को अपने फ्री ट्रेड 70% ट्रेड उसका इंडियन ओशन से जाता है और फिर हम देखते हैं मलक्का स्ट्रेट से भी 50% हमारा ट्रेड जाता है। तो ये सारी चीज़ें हमारे लिए बहुत ज़रूरी हैं। तो इंडिया अब अकेले ना रह के वो अमेरिका के साथ मिलके और बड़े देशों के साथ मिलके चाइना को काउंटर करने की कोशिश करेगा। इसके अलावा हम देखते हैं कि डी ग्लोबलाइजेशन की तरफ भी पूरा वर्ल्ड बढ़ रहा है, क्योंकि अभी तक चाइना की इकोनॉमी प्रॉस्पर कर रही थी ग्लोबलाइजेशन की वजह से। तो अब हम देखते हैं कि इंडिया ने जैसे लद्दाख के बाद इकोनॉमिक बाइकॉट किया है, ऐसे ही दूसरे देश भी अपने सप्लाई लेन्स को डाइवर्सिफाई कर रहे हैं, दूसरे देशों में ले जा रहे हैं। इंडिया ने आत्मनिर्भर भारत की पॉलिसी शुरू किया, तो इंडिया को अब ये अपॉर्चुनिटी यूज़ करनी चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर, अपना इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव करे, ताकि अपने जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है, जो हमारी यूथ है, जो इतने वर्किंग फोर्स है, उनको स्किल करके ताकि जो बाहर की कंपनीज हैं उनको हमारे यहाँ लाया जाए और हमारी इकोनॉमी को एक्सपेंड किया जाए। इसके अलावा एक और एरिया है जहाँ पे इंडिया बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, जैसे कि एजुकेशन। आप देख रहे हैं कि एजुकेशन में बहुत बदलाव आ रहा है। अब हम बाहर के अगर रिनाउंड यूनिवर्सिटीज़ को यहाँ पे कैंपसेस खोलते हैं तो क्या होगा कि ना केवल हमारा ह्यूमन जो हमारा मैन पावर है वो ग्लोबली कंपेटिटिव होगा, हमारी वर्कफोर्स Globally competitive होगी, बल्कि हम जो अपने पड़ोसी देश हैं उनके भी स्टूडेंट्स को यहाँ पर पढ़ने के लिए एक अच्छा अट्रैक्शन पॉइंट होंगे। और अगर उनकी यूथ यहाँ पर पढ़ने आती है तो हमारी ना केवल इकोनॉमी को बूस्ट मिलेगा बल्कि एक कल्चरल बॉन्डिंग बनेगी हमारे पड़ोसी देशों के साथ, क्योंकि यूथ बनाता है फ्यूचर। तो अगर यूथ हमारे यहाँ पढ़ने आता है और हमारे कल्चर से प्रभावित होता है, हमारी कल्चरल बॉन्डिंग बनती है, तो हमारी फॉरेन पॉलिसी जो है इस डायरेक्शन में काफ़ी अच्छा काम करेगी, पड़ोसी देशों के साथ हमारा सहयोग बढ़ सकता है इसकी वजह से। इसके अलावा हम देखते हैं इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस अब बिल्कुल ठप पड़ गई हैं। यूएनओ एक वॉर से कम नहीं है कोविड, कितने लोग मर गए हैं, 7 लाख से ज़्यादा लोग मर गए हैं, कितने करोड़ों लोग इससे प्रभावित हो गए हैं, परंतु यूएन ने एक भी मीटिंग नहीं की इसके बारे में। WHO ने कोई इसमें रोल प्ले नहीं किया, क्योंकि जो भी पॉलिटिक्स चली और यूएसए ने अपना हाथ खींच लिया। तो हम देखते हैं जितने भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, WTO को भी आगे चैलेंज, क्योंकि अभी डी ग्लोबलाइजेशन हो जाएगा, तो ये सारी की सारी एजेंसीज को रीस्ट्रक्चर करना पड़ेगा। क्योंकि जैसे आप देखते हैं League of Nations Second World War को नहीं रोक पाया तो यूएनओ बना, तो रीस्ट्रक्चर किया गया इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को। इसी तरीके से हम देखते हैं कि आगे आने वाले टाइम में जो न्यू इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस होंगे उनको रीस्ट्रक्चर करना पड़ेगा। और ये इंडिया बहुत टाइम से कह रहा था रीस्ट्रक्चरिंग के लिए कि कुछ कंट्रीज जो मिडिल रेंज पावर्स हैं, जो ग्लोबल साउथ के इंटरेस्ट को रिप्रेजेंट करें, उनकी भी मेंबरशिप होनी चाहिए इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में। पर हर जगह चाइना बैठा हुआ है और उसने छोटे छोटे देशों को लोन्स में और उसमें उलझा के उनके वोट्स को ऑलमोस्ट इन्फ्लुएंस कर रखा है, उनकी मेंबरशिप को इन्फ्लुएंस कर रखा है इन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में। तो मेरे को लगता है कि इंडिया का जो रोल है और उत्तरदायित्व है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है इंटरनेशनल सिस्टम में, और आने वाले टाइम में बहुत चेंज होगा इंडिया की फॉरेन पॉलिसी में।
तो मेरे को लगता है कि ना केवल ये कोविड के टाइम में पूरा वर्ल्ड चेंज हो रहा है, उसको रिस्पॉन्ड कर रही है जो इंडिया की फॉरेन पॉलिसी, इंडिया को काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ भी, चैलेंजेस के साथ काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ भी इंडिया इसको के रूप में भी देख सकता है।
तो जो पूरा सिनेरियो बन रहा है मैडम, जो आपने बताया कि ऑर्गेनाइजेशंस का यूएनओ का रोल रहा, WHO का रोल रहा, ऐसे में कहीं ना कहीं जो नॉन अलायंस मूवमेंट था जिसको भारत लीड कर रहा था, ये कहीं और बढ़ के आगे बढ़ के कोई कदम उठाएगा?
देखिए, जो इंडिया की नॉन अलाइनमेंट पॉलिसी थी वो अपनाई गई थी कोल्ड वॉर के कॉन्टेक्स्ट में, दो आइडियोलॉजिकल कैंप्स थे और उस टाइम इंडिया की पावर पोजीशन बहुत कम थी, पर जो ऑब्जेक्टिव जो था वो एंटी कॉलोनियलिज्म, एंटी इंपीरियलिज्म और एंटी एपार्थाइड था। तो आज के संदर्भ में हम देखते हैं चाइना उभर कर, पहले हम कहते थे ज्योग्राफिकल कंडीशन ऐसी है कि हम अमेरिका का साथ नहीं देंगे चाइना और रशिया के खिलाफ, और हम आइडियोलॉजिकली अमेरिका से भी प्रभावित थे उनकी डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ की वजह से, और हम इन सोशलिस्ट कंट्री से भी प्रभावित थे इनके सोशल और इकोनॉमिक इक्वालिटी के फैक्टर के वजह से। पर अब हम देखते हैं कि चाइना उभर कर अब बिल्कुल दुश्मन के रूप में हमारे सामने आ गया है, हमारी सिक्योरिटी को थ्रेटन कर रहा है। तो एक तो अब आइडियोलॉजिकल फैक्टर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आज जो है इंडिया को अपनी नेशनल सिक्योरिटी को देखना है, और हम देखते हैं कि चाइना को काउंटर करने के लिए इंडिया को बड़े देशों का सहारा, मतलब उसका साथ देना ही पड़ेगा। तो अलाइनमेंट तो करनी ही पड़ेगी बड़े देशों के साथ, और अपने पड़ोसी देशों के साथ भी करनी पड़ेगी, क्योंकि जब हम देखते हैं कि साउथ एशिया में जितने भी देश हैं जिनके साथ चाइना अलायंस कर रहा है, तो इंडिया को सॉफ्ट पावर यूज़ करनी पड़ेगी, और हमें एक्सटेंडेड नेबर्स के साथ भी फ्रेंडशिप करनी पड़ेगी। वेस्ट एशिया है, सेंट्रल एशिया है, ईस्ट एशिया, सबके साथ फ्रेंडशिप करनी पड़ेगी। पर इसका मतलब ये है कि हम हर एक डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के साथ डिफरेंट डिफरेंट इश्यूज़ पे हम फ्रेंडशिप करेंगे, हम आइडियोलॉजी के बेसिस पे फ्रेंडशिप नहीं करेंगे, अपने नेशनल इंटरेस्ट को देखते हुए फ्रेंडशिप करेंगे। इसका मतलब यह है कि अगर यूएसए के साथ फ्रेंडशिप कर रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि हम रशिया के साथ नहीं करेंगे, रशिया हमारा स्ट्रेटेजिक पार्टनर है। इसका मतलब यह नहीं है कि हम ईरान के साथ फ्रेंडशिप नहीं करेंगे। तो इसका मतलब यह है कि आज इंडिया की पावर पोजीशन ऐसी है कि कोई हमें दबा नहीं सकता। अगर हम किसी के साथ फ्रेंडशिप करेंगे तो हम इंडिपेंडेंट एक्टर की तरह फ्रेंडशिप करेंगे, हमारी बार्गेनिंग पोजीशन भी वैसी ही रहेगी, हम अपने नेशनल इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए फ्रेंडशिप करेंगे। तो आज हमारा ऑब्जेक्टिव आज भी वही है, एंटी इंपीरियलिज्म, एंटी कॉलोनियलिज्म, क्योंकि चाइना एक इंपीरियलिस्ट कंट्री की तरह उभर कर ऊपर आ रहा है, तो हमें उसे काटना है, और इसको काटने के लिए हमें सभी देशों का सहारा लेना पड़ेगा, उनका साथ देना पड़ेगा, उनके साथ अलायंस करनी पड़ेगी, हम अकेले नहीं चलेंगे। परंतु जो मल्टी अलायंस है वो आज लगता है कि नॉन अलाइनमेंट से थोड़ा दूर जा रहा है, परंतु आज का संदर्भ बदल गया है, आज का सर्कमस्टांसेस बदल गए हैं, आज की इंडिया की पावर पोजीशन बदल गई है, और आज इंडिया का ऑब्जेक्टिव बदल गया है। तो इनको रिस्पॉन्ड करने के लिए इंडिया की पॉलिसी ऑफ नॉन अलाइनमेंट ने एक न्यू लुक की ज़रूरत है, जो कि इंडिया जो नॉन अलाइनमेंट पॉलिसी है, it doesn't look non align but its objective is the same to protect national interest, पर किस तरीके से प्रोटेक्ट करना है वो चेंज हो गया है।